मुझे तो अपनों ने लूटा, chirag paswan के लिए ये पंक्ति और उनकी पार्टी के लिए बिल्कुल सही है। जी हाँ, जिस तरीके से ये खबर सामने आ रही है कि लोजपा के पांच सांसद अब उनका दामन छोड़कर pashupati paras के साथ चले जाएंगे, इन चर्चाओं को लेकर अब ये बात कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि chirag paswan को अपनों ने ही लूट लिया है। आपको बता दें कि pashupati paras chirag paswan के चाचा जी हैं और ऐसे में कहीं ना कहीं ये एक पूरी प्लानिंग के तहत इस तरह की चर्चाएं भी सामने आई है, क्योंकि सांसदों का दिल्ली जाना और इस तरीके से आ, सूत्रों के हवालों से ये खबर सामने आना कि पांच सांसद पार्टी का दामन छोड़ेंगे और जाहिर सी बात है चाचा जी ने ही भतीजे से इंतकाम ले लिया है। अब ये इंतकाम की क्या कहानी है, हम आपको समझाने की कोशिश करते हैं। दरअसल अगर आपको याद हो तो bihar विधानसभा चुनाव के दौरान chirag paswan पूरी तरीके से सक्रिय थे। पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष उनके पिता ने ही उन्हें बनाया था, यानी कि ram vilas paswan के ही द्वारा, और उस वक्त से ही उनके चाचा जी के कलेजे में इंतकाम की आग जग गई और उसके बाद से लगातार ये सिलसिला जारी है। एक तरफ जहां chirag paswan ने इस बात का निर्णय ले लिया कि वो bihar विधानसभा चुनाव की रणभूमि में अकेले ही उतरेंगे, उसके बाद भी कई सारी बातें चर्चाएं में आई और पार्टी की तरफ से ये बात कहीं ना कहीं बिल्कुल भी लोगों को नामंजूर थी। कार्यकर्ताओं से लेकर सांसदों से लेकर तमाम पार्टी के वरिष्ठ नेताओं तक को ये बातें नामंजूर थी, लेकिन बावजूद chirag paswan के हाथों में सारी जिम्मेदारी थी और उन्होंने इस बात का निर्णय लिया। उसके बाद से ram vilas paswan के द्वारा उन्हें पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष बना दिया जाना ये भी नागवार गुजरा। इसके बाद अगर हम बात करें जिस तरीके से ram vilas paswan अपने कार्यकाल में लगातार उन्होंने दलितों की सेवा की, दलितों के सबसे बड़े नेता भी कहलाए और उस दौरान अपने भाइयों को लेकर हमेशा वो चले। अगर उनके तीनों भाइयों की बात करें तो अक्सर उन्होंने पार्टी में उनका साथ दिया है, उनको साथ लेकर आगे बढ़ा है, अहम जिम्मेदारियां भी दी। लेकिन अचानक से ही chirag paswan के कंधों पर पार्टी का सारा दारोमदार देना और इसके बाद पार्टी की अहम जिम्मेवारी उन्हें देना, और कहा भी ये जा रहा है कि chirag paswan सिर्फ अपनी ही राह पर चले, उन्होंने पार्टी के किसी भी वरिष्ठ नेता या किसी भी कार्यकर्ता नेताओं की बात नहीं सुनी और यही वजह थी कि पार्टी के भीतर खाने नाराजगी लगातार चल रही थी। इससे पहले भी कई सारे जनप्रतिनिधियों ने, नेताओं ने पार्टी का दामन छोड़कर जदयू का हाथ थामा था और यही वजह बताई जा रही थी कि chirag paswan बस अपनी मनमानी करते हैं। हो सकता है कि यही वजह रही होगी कि जो इंतकाम की आग थी वो और भी ज्यादा लहक गई और आज ये घड़ी आ गई है, आज ये समय आ गया है कि पांच सांसद अब पार्टी का दामन पूरी तरीके से छोड़कर जा रहे हैं। और वजह तो ये भी बताई जा रही है कि जदयू के कद्दावर नेता ललन सिंह से chirag paswan के चाचा जी यानी कि pashupati paras ने मुलाकात की है और उसके बाद ही ये कयासों का बाजार गर्म हो गया है। हालांकि इसको लेकर अभी आधिकारिक पुष्टि तो नहीं की गई है, लेकिन लगभग लगभग ये बात तय मानी जा रही है कि chirag paswan के बंगले में आग तो लग ही चुकी है और वो भी अपने ही चाचा के द्वारा लगाई गई आग। जी हाँ, ये इंतकाम की आग इस तरह लहकी कि chirag paswan के बंगले को इसने पूरी तरीके से तहस नहस कर दिया। हालांकि आपको बता दें कि इससे पहले भी इतिहास गवाह रहा है, 2005 में भी लोजपा के साथ कुछ ऐसी ही स्थिति बनी थी। chirag paswan की पार्टी, उनके पिताजी की पार्टी में आग पहले भी लग चुकी है और इस तरीके से तिनका तिनका करके टूट गया। आपको याद दिला दें कि bihar विधानसभा चुनाव के दौरान लोजपा चीफ chirag paswan के तेवर तल्ख थे और उस दौरान मुख्यमंत्री nitish kumar को लेकर उन्होंने कई तरह की बातें कही, यहां तक कि मुख्यमंत्री nitish kumar को जेल भेजने तक की बात उनकी तरफ से की गई। और ऐसे में अब ये बात बताई जा रही है कि जिस तरीके से जेडीयू के कद्दावर नेता ललन सिंह की मुलाकात pashupati paras से होती है, इससे ये बात स्पष्ट होती है कि मुख्यमंत्री nitish kumar ने भी अपना एक-एक बदला निकाल लिया है, क्योंकि जिस तरह की बातें उनकी तरफ से की गई। तो अगर आपको bihar विधानसभा चुनाव के गणित को भी याद करें, उसके पूरे रिजल्ट को याद करें, तो उस दौरान भी ये बात सामने आई थी कि भले ही chirag paswan ने चुनाव में अच्छी खासी शिकस्त खाई हो, लेकिन बावजूद उन्होंने जेडीयू को आगे बढ़ने से रोक दिया और तीसरी नंबर की पार्टी बना दिया। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहे News4Nation के साथ। नमस्कार।